Hello and welcome to Dkguru tutorial. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी कानपुर से निकले 1260 PhD admission notification सीटों के बारे में। इस वीडियो को बिल्कुल डिटेल में हम स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको एक महत्वपूर्ण अपडेट दे देता हूं जो कि निकल कर आया है Unacademy से। दोस्तों, अगर आप भी CSIR UGC NET का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो Unacademy आपके लिए ढेर सारा न्यू बैच लेकर आया है, जहां पे अभी विशेष ऑफर चल रहा है। अगर आप अभी सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपका टोटल फी में 20% ऑफ कर दिया जाएगा। ये जो ऑफर है ये 25 अप्रैल से लेकर 28 अप्रैल तक चलने वाला है। आपको इस ऑफर का लाभ उठाने के लिए जाना होगा इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां पे आपको एक लिंक मिल जाएगा, जिस लिंक के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप पहुंच जाएंगे Unacademy का प्लेटफॉर्म पे। वहां पे जाने के बाद आपको refferal Code के तौर पे DKGURU10 यूज करना है। जैसे ही आप DKGURU10 यूज करेंगे आपका टोटल फी में 20% ऑफ कर दिया जाएगा। दोस्तों, अगर अभी भी आपके जहन में कोई क्वेरी है तो आपके लिए यहाँ पे एक नंबर है, इस नंबर के ऊपर आप संपर्क कर सकते हैं और अपना सभी क्वेरी को आप पूछ सकते हैं। उसके बाद आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां से जा करके उस लिंक पे क्लिक कीजिए और सीधे पहुंच जाइए Unacademy पे और पहुंच के आप यूज कीजिए Dkguru Tutorial का refferal Code को और पाइए कुल फी में 20% ऑफ। आपको बता दें ये ऑफर 25 अप्रैल से लेकर 28 अप्रैल तक चलने वाला है, तो फटाफट इस ऑफर का लाभ उठाइए। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं उस नोटिफिकेशन का जो निकल कर आया है छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी कानपुर से। दोस्तों, कुल मिलाकर 1260 वैकेंसी है जिसको हम यहाँ पे आज डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। एक एक सब्जेक्ट से ढेरों वैकेंसी निकलकर सामने आया है। चलिए देखते हैं आखिरकार क्या है डिटेल इसके संबंध में। दोस्तों, आपको बता दें यहाँ पे आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे जो PhD करने का ड्यूरेशन रखा गया है वो रखा गया है मिनिमम 3 साल और मैक्सिमम 6 साल, यानी कि कम से कम आप 3 साल में PhD कर सकते हैं और अधिक से अधिक आप 6 साल लगा सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करें कौन यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं तो वैसे सभी स्टूडेंट फॉर्म भर सकते हैं जिन्होंने अपना मास्टर डिग्री कंप्लीट कर लिया हो। साथ ही साथ आपको बता दें वैसे स्टूडेंट जो कि net या फिर jrf क्वालिफाई हैं उसे यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम देने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन उसको भी यहाँ पे फॉर्म भरना होगा। लेकिन वैसे स्टूडेंट जो कि ओनली पीजी पास है उसको यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम भी देना होगा। यहाँ पे आपको सबसे महत्वपूर्ण चीज देखने को मिलता है सिलेक्शन प्रोसेस, जहां पे ये साफ किया गया है कि 2 स्टेज से सभी स्टूडेंट को गुजरना होगा। यहाँ पे सबसे पहले आपका एंट्रेंस एग्जाम होगा, फिर आपका होगा इंटरव्यू। एंट्रेंस एग्जाम सिर्फ पीजी पास स्टूडेंट को देना है, वहीं इंटरव्यू सभी स्टूडेंट को देना होगा। जो एंट्रेंस एग्जाम होगा वो कुल मिलाकर 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी कि एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। 4 मार्क्स ईच क्वेश्चन होने वाला है, 50% उसमें से, यानी कि 50 क्वेश्चन आपका रिसर्च मेथोडोलॉजी से होगा और 50 क्वेश्चन आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक से होगा। आपको बता दें जितना भी क्वेश्चन आप गलत करेंगे उसके लिए एक मार्क्स आपके काटे जाएंगे और कुल जो मार्क्स होंगे वो होने वाले हैं 400, यानी कि 4 अंक ईच क्वेश्चन का आपको दिया जाएगा अगर आप सही करेंगे तो, और अगर आप गलत करते हैं तो एक अंक सही में से काट लिए जाएंगे। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे नीचे आते हैं, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि कौन वो स्टूडेंट है जो कि एग्जेम्प्टेड है एंट्रेंस टेस्ट से। तो यहाँ पे साफ कर दिया गया है कि net jrf क्वालिफाई स्टूडेंट को एग्जेम्प्ट रखा गया है एंट्रेंस टेस्ट से। तो अगर आप net jrf क्वालिफाई हैं तो आपके लिए बहुत शानदार अवसर है। इसके अलावा यहाँ पे ये साफ किया गया है कि एप्लीकेशन फी क्या होगा। यहाँ पे अनरिजर्व और ओबीसी कैटेगरी के लिए जो फी है वो रखा गया 2500, वहीं एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी के लिए 1500 रुपया फी रखा गया है। यहाँ पे देखिए PhD का कोर्स फी भी, यानी कि कंप्लीट PhD का क्या फी होने वाला है यहाँ पे ये बता दिया गया है। अनरिजर्व और ओबीसी को 35,000 प्रति वर्ष देना होगा। वहीं एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी वाले स्टूडेंट को यहाँ पे 25,000 प्रति वर्ष देना होगा। दोस्तों जैसे आप नीचे आएंगे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इंपॉर्टेंट डेट्स, जहां पे आप देख सकते हैं कि 10 मार्च से ये फॉर्म भराना शुरू हो चुका है, जिसका लास्ट डेट 8 मई तक कर दिया गया है, यानी कि आप इस फॉर्म को 8 मई तक भर सकते हैं। वहीं दोस्तों इसका एडमिट कार्ड आप 9 मई को डाउनलोड कर सकते हैं और 13 मई को इसका एंट्रेंस एग्जाम होगा और 13 मई को ही इसका आंसर की भी अपलोड कर दिया जाएगा। इसके अलावा और क्या कब होगा यहाँ पे सारे डिटेल्स दिए हुए हैं, आप इसको एक बार जरूर देख लें। दोस्तों अब बात करते हैं सीट्स का जो कि निकल कर आया है इस यूनिवर्सिटी के डिफरेंट सब्जेक्ट से। यहाँ पे देख सकते हैं आप सीट का डिटेल दिया हुआ है, एक एक सब्जेक्ट का आप यहाँ पे नाम देख सकते हैं और उसके सामने आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना सीट निकलकर सामने आया है। दोस्तों एक एक सब्जेक्ट में बहुत सारे वैकेंसीज हैं, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे केमिस्ट्री में कुल एक सौ चौवन वैकेंसी है, बोटनी में 60 वैकेंसी है, कॉमर्स में 52 वैकेंसी है। इसी तरीके से जैसे जैसे आप नीचे चलते चलेंगे यहाँ पे आपको हिंदी में देखने को मिलेगा 100 वैकेंसी, उसी तरीके से इंग्लिश में 76 वैकेंसी है, इकोनॉमिक्स में 50 वैकेंसी है, एजुकेशन में 40 वैकेंसी है, एजुकेशन ट्रेनिंग में 72 वैकेंसी है। इसके अलावा दोस्तों जैसे आप नीचे आएंगे यहाँ पे सभी के सभी सब्जेक्ट में आपको बहुत ज़्यादा वैकेंसी देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं 1260 टोटल मिलाकर वैकेंसी निकलकर सामने आया है, प्लस ये एक सौ अड़सठ सीट अलग है। ये जो एक सौ अड़सठ सीट है ये है उसका मेन कैंपस का। वहीं दोस्तों 1260 सीट जो निकला है वो है एफिलेटेड कॉलेज का। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो लगभग 1500 वैकेंसी निकलकर सामने आया है इस यूनिवर्सिटी से। सभी के सभी विषय से वैकेंसी है और सभी के सभी विषय से शानदार वैकेंसी है। अगर आप भी PhD करना चाहते हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। ये एक स्टेट यूनिवर्सिटी है जो कि कानपुर में स्थित है, उत्तर प्रदेश का। तो फटाफट फॉर्म को भरिए और PhD कीजिए छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी से। Thank you, thank you very much. आप देख रहे थे Dkguru Tutorial. उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया। इस तरीके का वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए।